हेलो दोस्तों, बिहार की एक बम्पर बहाली जो है वो होने जा रही है। यहाँ पर ग्रुप सी एवं ग्रुप डी लेवल की जो है टोटल पचास हज़ार पदों पर जो है यहाँ पर बिहार की एक नया नोटिफिकेशन जो है दोस्तों वो यहाँ पर जारी किया गया है, जो कि मैं बता दूं यहाँ पर दसवीं एवं बारहवीं पास के लिए जो है यहाँ पर एक सुनहरा मौका यहाँ पर मिल सकता है, जो कि बीपीएससी के माध्यम से ये बहालियाँ जो है ग्रुप सी लेवल की, ग्रुप डी लेवल की, मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेटों के लिए जो है यहाँ पर बहाली की प्रक्रिया जो है वो यहाँ पर कराई जाएगी। दोस्तों ये एक जो है बिहार की जो है एक अच्छी बम्पर बहाली जो है वो यहाँ पर मानी जा सकती है। तो चलिए हम उस नोटिफिकेशंस की तरफ चलते हैं और सारी चीज़ों को जो है क्लेरिफिकेशंस करके सारी चीज़ों को विवरण करके जो है हम आपको बताते चलते हैं। दोस्तों आज का ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन जो है वो यहाँ पर जारी कर दिया गया है कि तृतीय एवं चतुर्थ वर्गीय पचास हज़ार पदों पर जो है यहाँ पर बहाली की प्रक्रिया जो है वो यहाँ पर कराई जाएगी, जिसको लेकर जो है आज के डेट में जो है लेटेस्ट न्यूज़ जो है वो यहाँ पर अपडेट होकर आ रहा है, जिसके माध्यम से क्या कहा जा रहा है वो मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि राज्य के सभी जो है सरकारी संस्थानों से बड़े पैमाने पर तृतीय एवं चतुर्थ वर्गीय कर्मी यानी कि ग्रुप सी लेवल के और ग्रुप डी लेवल कर्मी की जो बहाली होगी उसके लिए जो है सभी जिलों से जो है इन कर्मियों से संबंधित जो रिक्तियां है, जो खाली पद जो पड़े हुए हैं उसके लिए जो है रिपोर्ट जो है राज्य के सरकारी संस्थानों से जो है सरकार ने रिपोर्ट मांगी है और इनमें सभी विभाग शामिल है, यानी कि एक विभाग नहीं है, सभी विभागों को जो है इसमें जोड़ दिया गया है। वही मैं बता दूं यहाँ पर कि राज्य सरकार के आदेश के बाद बिहार कर्मचारी चयन यानी कि बीपीएससी के माध्यम से जो है सभी जिलों को जो है यहाँ पर पत्र जो है वो यहाँ पर लिखा जा चुका है कि आपके जिले में जो है कितने सारे रिक्त पद है ग्रुप सी लेवल के, ग्रुप डी लेवल के, हमको बताई जाए ताकि इस पर जो है बहाली की प्रक्रिया जो है वो यहाँ पर कराई जा सके। जिसके माध्यम से कहा जा रहा है कि कई विभागों में चतुर्वर्गीय पदों से संबंधित रिक्तियों का प्रस्ताव भी आ गया है, हालांकि इसकी गिनती अभी तक नहीं हो सकी है। माना जा रहा है कि करीब जो है यहाँ पर आपको पचास हज़ार चतुर्थवर्गीय कर्मियों की जो है यहाँ पर नियुक्ति की जाएगी। इनमें कई तरह के जो पद है वो यहाँ पर शामिल है। हालांकि मैं बता दूं कि इसमें अभी इसका समय जो है वो यहाँ पर तय नहीं किया गया। इससे पहले भी एक नोटिफिकेशन जो है वो यहाँ पर जारी किया गया था कि सभी जिलों से जो है रिपोर्ट मांगी जाएगी। उसी के रिगार्डिंग जो है फिर एक नया नोटिफिकेशन आया जिसमें कुछ जिलों से जो है रिपोर्ट आ गया है, कुछ जिलों से जो है यहाँ पर रिपोर्ट आना अभी बाकी है। और इसकी जो योग्यता होगी वो आपके मैट्रिक पास ही होगी। ये मैं बता दूँ यहाँ पर कि दसवीं एवं बारहवीं पास के लिए जो है यहाँ पर ग्रुप सी लेवल के, ग्रुप डी लेवल के जो है यहाँ पर बहाली की प्रक्रिया वो यहाँ पर कराई जाएगी। वही मैं बता दूं यहाँ पर कि इसी तरह के जो है तृतीय श्रेणी में प्रशाखा पदाधिकारी के पद पर नियुक्ति के लिए भी जो है यहाँ पर प्रक्रिया वो यहाँ पर चल रही है, यानी कि करीब जो है बावन सौ पदों पर जो है यहाँ पर प्रशाखा पदाधिकारी की नियुक्ति जो है वो यहाँ पर होनी है और इसकी परीक्षा जो है बीपीएससी एवं बीएसएससी ले सकती है। और इधर बिहार पुलिस अवर से सेवा आयोग में एस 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 सी के नए पदों के लिए भी जो है यहाँ पर परीक्षाएं होगी। और जिसके रिगार्डिंग जो है यहाँ पर कुछ नोटिफिकेशंस में जो बताए जा रहे हैं कि बिहार कर्मचारी आयोग ने मांगी सभी विभागों से रिक्तियाँ एवं समय निर्धारित नहीं किया गया है और इसकी जो योग्यता होगी वो मैट्रिक पास होगी। यानी कि मैं बता दूं कि तृतीय एवं चतुर्थी वर्गीय पचास हज़ार पदों पर लगभग जो है यहाँ पर बहाली की प्रक्रिया वो यहाँ पर राज्य सरकार करेगी, जो कि बीएसएससी के माध्यम से होगी। और ये जो इसकी योग्यता रखी गई है वो जो है यहाँ पर टेंथ पास रखी गई है। साथ ही साथ मैं बता दूँ यहाँ पर कि इसकी जो अभी तक जो है लेटेस्ट नोटिफिकेशन जो है नहीं जारी किया गया है कि कब से जो है इसकी बहाली की प्रक्रिया कराई जाएगी, लेकिन जल्द ही जो है संभावना है कि इसका रिक्वायरमेंट भी जो है वो यहाँ पर जारी किया जा सकता है। और जब भी वो रिक्वायरमेंट आएगा वो मैं आपको सबसे पहले जो है इस वीडियो इस चैनल के माध्यम से जो है बताने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए जो है आप मेरे चैनल पर बने रहे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं बेल आइकन को दबा लीजिए दोस्तों, ताकि कोई भी ऐसी लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंचे।